Greetings of the day students, आज हम लोग Curve Sketching के पार्ट 2 में देखने जा रहे हैं कुछ Radical फंक्शन और साथ में पॉलिनोमियल और trgnometric फंक्शंस कैसे ड्रॉ करेंगे। तो सभी का कॉन्सेप्ट जो हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में सीखा है वही रहने वाला है। सबसे पहले हमें डोमेन देखना है, सिमेट्री देखनी है, एसिम्प्टोट्स देखने हैं, मैक्सिमा मिनिमा देखने हैं, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग चेक करना है, कॉन्केव अपवर्ड कॉन्केव डाउनवर्ड देखना है। ये सारी बातें किसी ग्राफ के अंदर देखना है और उसके बाद फिर उसे ड्रॉ करना है। ठीक है, तो ये सब तभी हम कर सकते हैं जब हमें अच्छे से कैलकुलस आती हो। <clears throat> तो अभी इसमें ये वाला हम लोग फंक्शन यहाँ पे ले रहे हैं जो कि एक Radical फंक्शन है, because आप देख रहे हैं कि इसमें क्यूबिक रूट इन्वॉल्व है, इसीलिए ये Radical फंक्शन है। ठीक है, 1/n type से पावर है जहाँ पे n कोई नेचुरल नंबर होना चाहिए। ठीक, तो यहाँ पे देख रहे हैं f x is equal to 2x की पावर 5/3 माइनस 5x 4/3। तो अगर हम लोग देखें तो इसकी डोमेन ऑल रियल नंबर है, because 1 upon कोई इवन पावर नहीं है। ठीक है, जैसे 1/2, 1/4, 1/6, अगर ऐसा होता तो x 0 के पॉजिटिव के लिए ही डिफाइंड होता, लेकिन यहाँ पे ऑड पावर होने की वजह से निगेटिव एंड पॉजिटिव दोनों ही चल सकते हैं, इसलिए कि डोमेन इस फंक्शन का रियल नंबर होगा, यानी कि डोमेन में there is no issue. ठीक है, तो अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे सिमेट्री अगर देखें तो अगर आप x की जगह माइनस x देख रखते हैं या फिर आप पाएंगे neither it is odd function neither it is even function, तो यानी यहाँ पे सिमेट्री भी नहीं है। इवन यहाँ पे हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट और वर्टिकल एसिम्प्टोट भी नहीं है। लेकिन एंड पॉइंट्स बिहेवियर यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि अगर limit x tends to infinity रखी जाए तो इसकी जो हाईएस्ट पावर x की पावर 5/3 वो पॉजिटिव है, तो यानी यहाँ पे इन्फिनिटी रखने पे अपना fx infinity को जाएगा। अगर यहाँ पे x को माइनस इन्फिनिटी रखा जाए तो यहाँ पर x odd power होने की वजह से निगेटिव ही देगा और निगेटिव होने की वजह से ये माइनस इन्फिनिटी को जाएगा, यानी कि x जब माइनस इन्फिनिटी को जाएगा तब y भी माइनस इन्फिनिटी को जाएगा, x जब पॉजिटिव इन्फिनिटी को जाएगा तो y जो है पॉजिटिव इन्फिनिटी को जाने वाला है। ठीक है, ये सारी बातें यहाँ पर हमें पता चल गई हैं। अब यहाँ पे हम लोग इंटरसेप्ट निकाल लेते हैं, x intercept and y intercept. तो आप जानते हैं कि अगर हमें x intercept निकालना होता है तो हमें fx को 0 रखना होता है, यानी कि अगर मैं इसको 0 रख दूं तो this will become x 5/3 equal to 5 times x 4/3, यानी x की पावर 5/3 अपॉन x की पावर 4/3 equal to 5/2, और ये हो जाएगा x की पावर 1/3 is equal to 5/2, यानी x की वैल्यू 125/8, because it's a cubic root, और अगर आप इसका क्यूब लेंगे तब हमें x मिलेगा। तो this is clearly 15 से बड़ा है because 15 into 8 120 होता है, ठीक है, और उससे भी ज़्यादा 5 है तो it is 15.75 something, ठीक है। तो x 15.75 and y तब यहाँ पर 0 होगा, इससे पास होगा। और अगर देखें x को 0 रख के देखें तो fx 0 हो जाएगा, तो इसका मतलब कि ओरिजिन से भी ये पास कर रहा है, ठीक है। तो x equal to 0, y is equal to 0। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनसे हमारा ग्राफ ये पास कर रहा है, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पर f dash x निकालते हैं और पता करेंगे कि फंक्शन के क्रिटिकल पॉइंट्स कहाँ पर हैं और फंक्शन कहाँ पे इंक्रीजिंग है और कहाँ पे डिक्रीजिंग है, ठीक है। तो f dash x निकाल के देखते हैं हम लोग इसका। तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, x की पावर n यहाँ पे लगाया जा सकता है, तो n into x की पावर n minus 1, ये डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। तो this will become 2 into 5/3 that is 10/3, x 5/3 minus 1 यानी कि x 2/3 बचेगा। यहाँ पे 20/3 आ जाएगा और x की पावर 4/3 माइनस 1 होगा तो that is x की पावर 1/3, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग 10/3 कॉमन ले सकते हैं और x की पावर 1/3 को भी कॉमन ले सकते हैं, जिसके बाद x की पावर 1/3 माइनस 2। तो यहाँ पर अगर हमें देखना हो कोई पॉइंट तो x 1/3 यानी x को 0 रखें और यहाँ पर अगर x को 8 रखा जाए, because देखिए कहाँ पे f dash x 0 होगा, जब x 1/3 minus 2 equal to 0 होगा, यानी x की वैल्यू 8 हो जाएगी, because 2 है और ये क्यूबिक रूट है तो क्यूब लेना पड़ेगा, then x equal to 8। तो यहाँ से क्या पता चलता है कि हमें हमारे जो क्रिटिकल पॉइंट्स हैं, क्रिटिकल पॉइंट्स जहां पर हमारा f dash x 0 है, तो क्रिटिकल पॉइंट्स है x equal to 0 and x equal to 8, ठीक है। तो ये हमारे क्रिटिकल पॉइंट्स है। तो यहाँ पे 0 पे तो 0 आ रहा है तो नो पॉइंट, दिक्कत नहीं है यहाँ। अब x equal to 8 यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो 2 इंटू 8 की पावर 5/3 माइनस 5 इंटू 8 की पावर 4/3, तो this will become 2 into 2 की पावर 5, Because 8 की 1/3 पावर जो है वो 2 होगा, और यहाँ पे 5 2 की पावर 4 यानी 16, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा 32, 32 into 2 64 and this is 80, तो -16, ठीक है। तो यहाँ से हमें पता चला कि 8, -16, ठीक है। अब हमें यहाँ पे पता करना होगा कि ये मैक्सिमा के पॉइंट्स हैं या मिनिमा के पॉइंट्स हैं। तो फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट यहाँ पर हम लोग लगा सकते हैं, और ये भी देखना है हमें वेवी मेथड से कि this is 0 and this is 8, तो इधर पॉजिटिव होगा, इधर माइनस होगा, इधर पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो ये पता करेंगे हम लोग कि 8 से आगे this is increasing और 0 और 8 के बीच में it's a decreasing function, और उसके पहले this is increasing function. तो यहाँ पर हम लोग एक समरी में बना के रख लेते हैं इसको, 0 and 8 positive increasing function ऐसे लिख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे डिक्रीजिंग फंक्शन और this is increasing function, ठीक है। ये पॉइंट भी हमें पता चल गया। अब अगर फंक्शन पहले इंक्रीजिंग है और बाद में डिक्रीजिंग है तो वो मैक्सिमा होता है। तो यहाँ पे हमें लोकल मैक्सिमा मिलेगा, लोकल, ये सब लोकल ही हैं, और पहले डिक्रीजिंग है और फिर इंक्रीजिंग है, this is local minima, यानी हमें 8 पर लोकल मिनिमा मिलने वाला है, ठीक है। तो ये मिल गया हमें, और कहाँ पे फंक्शन इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ये भी हमें पता चल गया। तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन ऑलरेडी हमको मिल चुकी है। अब हमें चेक करना है इन्फ्लेक्शन पॉइंट्स और कहाँ पर फंक्शन कॉनकेव अपवर्ड है और कहाँ पे कॉनकेव डाउनवर्ड है। तो इसको और एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे हम लोग, तो f double dash x, और फिर देखेंगे कहाँ पे f double dash x positive है और कहाँ पे f double dash x negative है, ठीक है। तो इसको हम लोग एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे तो this will become 20/3, 10/3 into 2/3 that is 9, तो 20/9 and 2/3 minus 1 that will become x की power minus 1/3, this is x की power minus 1/3, this is again 20/9 and x की पावर माइनस 2/3। अब हम लोग x की पावर 2/3 से मल्टीप्लाई कर देंगे जिससे कि रेशनलाइज हो जाएंगे, तो नीचे हो जाएगा x की power 2/3, this is 20/9, ठीक है, और यहाँ पर बचेगा x की पावर 1/3 माइनस 1, ठीक।
तो 0 और 1 दो यहाँ पे पॉइंट्स हमें मिल रहे हैं, जहाँ पे ये 0 पे तो अनडिफाइंड है f double dash x, तो यहाँ 0 हो गया और यहाँ पे 1 हो गया। 1 से पहले पॉजिटिव है और ये निगेटिव होगा, ठीक है। तो यानी कॉन्केव अपवर्ड्स 1 के बाद this is concave upward, तो यहाँ पर एक बीच में मैं 1 1 1 के बाद this is concave upwards और उसके पहले this is concave downward, concave downward, ठीक है। तो ये सारी बातें हमें पता चल गई। और 1 पे वैल्यू कितनी होगी, 2 - 5 - 3। और इन्फ्लेक्शन पॉइंट हमारे कहाँ पर है, हमारा इन्फ्लेक्शन पॉइंट 1 पे है और 0 पे है, वहां पे f double dash x undefined था। अब हम लोग अपने ग्राफ को ड्रॉ करने जा रहे हैं। तो अगर हम लोग ग्राफ को ड्रॉ करेंगे तो ग्राफ निगेटिव इंफिनिटी से आ रहा है और पॉजिटिव इंफिनिटी को जा रहा है। एक बार ग्राफ हमारा 0 पॉइंट पे आता है और जो कि मैक्सिमा भी है, ठीक है, ऐसे करके, और 8 पॉइंट पे लोकल मिनिमा है, तो 8 पॉइंट इसको 8 ले लेते हैं, तो -16 कहीं नीचे जो है मिनिमा है ये, ठीक है। और ये कट कहाँ कर रहा है, 15 के बाद और 16 के पहले, थोड़ा सा 16 के पहले this is going, इसके बाद ये इन्फिनिटी को ही जा रहा है ग्राफ, और ये कॉन्केव अपवर्ड है, तो ये कॉन्केव अपवर्ड है, यहाँ पर भी कॉन्केव अपवर्ड है, केवल इसने 1 से चेंज किया है, तो ये पॉइंट, ठीक है। इसके पहले this was concave downward ऐसे करके, तो यहाँ पे इन्फ्लेक्शन पॉइंट था, ठीक है। ये स्ट्रेट लाइन जैसा लग रहा है, this is not straight line, ये कुछ पैराबोला जैसा है, ठीक है, ऐसे। और ये इधर इंफिनिटी की तरफ जा रहा है, माइनस इंफिनिटी की तरफ, ठीक है। ये माइनस इंफिनिटी है, ये 0, 0 है, ये 1 पे -3 है, यहाँ पे एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट है। इन्फ्लेक्शन पॉइंट का मतलब क्या है, पहले कॉन्केव डाउनवर्ड है और फिर कॉन्केव अपवर्ड है, ठीक है। फंक्शन जो है अगर हम लोग देखें 8 के बाद इंक्रीजिंग है, you can see increasing, और 0 के बाद और 8 के बीच में डिक्रीजिंग है फंक्शन, और 0 से पहले the function is increasing, ठीक है। तो ये हमारा ग्राफ प्लॉट हो गया है Curve Sketching की हेल्प से, ठीक है। तो बहुत सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पर हमें लगाने को मिलते हैं, you should practice. बहुत सारे क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने चाहिए तो आपको बहुत कॉन्फिडेंस आएगा, आप कोई भी फंक्शन का ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं और उसके बेसिस पे फिर बहुत सारे एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हैं ग्राफ की हेल्प से। अब हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल एक पॉलिनोमियल फंक्शन का देखेंगे और देखेंगे कि उसका ग्राफ हम लोग कैसे ड्रॉ करेंगे। अब हम लोग पॉलिनोमियल फंक्शन यहाँ पर देखने जा रहे हैं और उसका ग्राफ ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले इस पॉलिनोमियल फंक्शन की डिग्री देखें तो 4 डिग्री है, यानी एटलीस्ट इसमें 4 रूट्स होने चाहिए, ठीक है। और इसका डोमेन आप जैसे कि जानते ही हैं कि ऑल रियल होगा, ठीक है। और अगर हम लोग इसे देखें, इसके एंड पॉइंट्स बिहेवियर देखें, यानी कि इसकी लिमिट अगर देखें x tends to infinity पे जो हमारा y है वो इन्फिनिटी होगा, और x tends to minus infinity पे भी y plus infinity ही होगा, because x की पावर इवन है, ठीक है। जब x की पावर इवन होती है तो चाहे आप माइनस इन्फिनिटी पे रहें और चाहे प्लस इन्फिनिटी पे रहें तो fx हमारा प्लस इन्फिनिटी ही होता है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया। वर्टिकल एसिम्प्टोट और हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट इसमें नहीं है। तो अब यहाँ पर हम लोग इसको सॉल्व करते हैं fx को और रूट्स वगैरह पता करते हैं। तो इसमें देख सकते हैं कि x यहाँ पे कॉमन है और इसको देखें तो x cube minus 12x square plus 48x minus 64। तो अगर हम लोग माइनस 64 को देखें तो ये 4 की पावर 3 है और ये x minus ए के होल क्यूब का फॉर्मूला है, ठीक है। तो this will become f x को हम लोग लिख सकते हैं this is x minus 4 का होल क्यूब। तो we can write it like this, x into x minus 4 का होल क्यूब। तो इसमें रिपीटेड रूट्स हैं, यानी कि 4 रूट्स में से 3 रूट्स तो x equal to 4 पे ही है, ठीक है। तो इसका मतलब रिपीटेड रूट्स है। <clears throat> तो x equal to 0 and x equal to 4 पे y 0 है एंड x equal to 4 पे भी y equal to 0 है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हमें पता चल गया कि यहाँ से ग्राफ होके जाएगा। ये दो रूट्स हैं इस इक्वेशन की, ठीक है। अब हम लोग इसको डिफरेंशिएट कर लेते हैं प्रोडक्ट रूल लगा के, f dash x. तो f dash x, x को ऐसे ही रखते हैं हम लोग, 3 इंटू x minus 4 का होल स्क्वायर, फिर नेक्स्ट टाइम x minus 4 का होल क्यूब को ऐसे रखते हैं और x का डिफरेंशिएशन x हो जाएगा। इसमें से x minus 4 का होल स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं, तो अंदर बचेगा 3x plus x minus 4, तो this is 4x minus 4, तो 4 कॉमन ले लें तो this will become x minus 1, ठीक है। तो f dash x हमारा दो पॉइंट पे 0 है, एक x equal to 4 और x equal to 1 पर, ठीक है। x equal to 4 और x equal to 1, ये क्रिटिकल पॉइंट्स है, ठीक है। लेकिन x minus 4 पे होल स्क्वायर है तो यहाँ पर इसका साइन चेंज नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि ये देख लेते हैं हम लोग, this is 1, इसको 4 कर लेते हैं और इसको 1, ठीक है। तो 4 से आगे पॉजिटिव और यहाँ पर भी पॉजिटिव होगा और यहाँ पे माइनस होगा, ठीक है। तो x equal to 1 अगर हम लोग देखें, x equal to 1 पे fx की क्या वैल्यू होगी तो वो निकाल सकते हैं, because यहाँ पर इसके पहले डिक्रीजिंग है और 1 के बाद फंक्शन इंक्रीजिंग है, ठीक है। तो x equal to 1 पे वैल्यू यहाँ पे आप रख सकते हैं, 1 पे x equal to 1 और 1 minus 4 is minus 3, that is minus 27। तो x equal to 1 पे y is equal to minus 27 है। और पहले फंक्शन जो है डिक्रीजिंग है और उसके बाद इंक्रीजिंग है, तो पहले डिक्रीजिंग और फिर इंक्रीजिंग, तो क्या होता है मिनिमम, यहाँ पर लोकल मिनिमा है, लोकल मिनिमम। और x equal to 4 पे साइन चेंज नहीं हुआ है, फंक्शन पहले भी इंक्रीजिंग था बाद में भी इंक्रीजिंग है, और अगर f dash x की हायर पावर्स आती है इस तरीके से तो यहाँ पे पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन हो सकता है, डबल डेरिवेटिव भी यहाँ पर जीरो होगा, ठीक है। ये प्रॉपर्टी होती है। तो यहाँ पर हम लोग इसको बना लेते हैं कहाँ पे डिक्रीजिंग है और कहाँ पे इंक्रीजिंग है। तो 1 4, तो 1 इधर डिक्रीजिंग है फंक्शन, ठीक है, plus plus this is increasing, this is also increasing. अब हम लोग सेकेंड डेरिवेटिव निकाल लेते हैं और पता करेंगे कि पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन कहाँ है और कहाँ पे ग्राफ जो है कॉन्केव अपवर्ड है और कहाँ पे ग्राफ कॉन्केव डाउनवर्ड है। 4 इंटू एक्स माइनस 4 का होल स्क्वायर, x minus 1 का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो 1 ही आएगा, plus next time 4 times x minus 1 x minus 4 into 2, ठीक है। तो यहाँ पे 4 टाइम्स x minus 4 को कॉमन ले लीजिए, you will get x minus 4, 4 यहाँ से चला गया तो प्लस 2x minus 2, तो this is 3x minus 6 तो 3 कॉमन यानी कि 12 हो जाएगा और x minus 2, तो this will become x minus 2, 12 and x minus 4। ठीक है, तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन कहाँ पर आ रहे हैं, x equal to 2, point of inflection. Point of inflection वो पॉइंट्स होते हैं जहां पे double derivative of a function is 0 और वहां पे कॉन्केविटी फंक्शन की चेंज होती है। ठीक है, तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन, तो ये समरी रहता है जिसके बेसिस पे हम लोग अपने फंक्शन को करते हैं। तो एक x equal to 4 पे है जहाँ पे y की वैल्यू 0 है और x equal to 2, तो यहाँ पे 2 रख के देखते हैं अगर हम लोग fx में, तो 2, 2 माइनस 4 माइनस 8 माइनस 16। ठीक है, तो ये 2 पे y की वैल्यू माइनस 16 है, यहाँ पर चेंज हुआ है, तो इसको भी बना लेते हैं हम लोग 2 एंड 4, तो 4 पे पॉजिटिव है, 2 पे फिर निगेटिव होगा, फिर पॉजिटिव है। ठीक है, तो यहाँ पे कॉनकेव डाउनवर्ड्स, कॉनकेव डाउनवर्ड्स और यहाँ अपवर्ड्स because positive है तो कॉनकेव अपवर्ड्स, यहाँ पे concave downward, this is concave upward. ठीक है, तो ये अब हम लोगों ने इसको सारी इंफॉर्मेशन निकाल ली है। अब हम अपना ग्राफ ड्रॉ करेंगे और हमारा फंक्शन है x into x minus 4 का पावर 3। तो 0 से पास हो रहा है फंक्शन और इंफिनिटी से आ रहा है, तो प्लस इंफिनिटी से आ रहा है ऐसे। ठीक है, और कहाँ पे कट कर रहा है, x equal to 4 point पे कट कर रहा है। उसके बाद फिर फंक्शन इंफिनिटी को चला गया है और 4 के बाद this is concave upward, तो इसका मतलब ये इस तरीके से ही उठेगा ऐसे, this is concave upward ऐसे होता है। ठीक है, और अगर हम लोग देखें तो 0 के पास भी this was concave upward, ठीक है, तो ये पहले भी x plus infinity पे y plus infinity है और बाद x minus infinity पे y plus infinity and x plus infinity पे y plus infinity है। 4 पे कट किया है इसने, 0 पे कट किया है, दोनों इसके x intercept है, इसका y intercept भी 0, इसलिए यहाँ पर भी कट कर रहा है। ठीक है, तो ये इंफॉर्मेशन हम लोगों ने यूज कर ली है। अब इसके बाद अगर हम लोग देखें तो 1 पे लोकल मिनिमा है, तो ये 1 पॉइंट है और यहाँ हम कहीं -27 है, तो इसको थोड़ा सा हम लोग वैसे बना लेते हैं because आप समझिए कि वो इन्फिनिटी से आ रहा है और कुछ ऐसे आके यहाँ पर x equal to -1, तो यहाँ देखेंगे कि 1 तक ये डिक्रीजिंग है, तो ये डिक्रीज कर रहा है फंक्शन 1 पे, और ये पॉइंट इसका -27 है, ठीक है, और ये 0, 0 है, 0, 0 डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। 1 से लेकर 4 तक फिर ये इंक्रीज होता है फंक्शन, ठीक है, और 4 के बाद भी इंक्रीज रहता है। तो ये हो गया 4 पे पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है, इसका मतलब कि इंक्रीज तो रहता है लेकिन कुछ इस तरीके से है, और कहाँ तक है देखना पड़ेगा आपको। 2, यहाँ पे 2 पॉइंट है और -16 अगर यहाँ मान लें हम लोग, तो वहां तक ये फंक्शन कुछ ऐसे करके है, ठीक है, क्योंकि कॉन्केव डाउनवर्ड बनाना पड़ेगा आपको। देखिए, ठीक है, 2 के बाद कॉन्केव डाउनवर्ड, 4 के बाद कॉन्केव अपवर्ड, 2 और 4 के बीच में कॉन्केव डाउनवर्ड है, और 2 से पहले और 1 के पहले this is concave upward ही है, ठीक है। तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन यहाँ पे 2 पे था, तो यहाँ पर चेंज हो गया, ठीक है। थोड़ा और स्मूथ चेंज होगा, बट ये हमारा ग्राफ देखिए कैसे हम लोग ये सारी इंफॉर्मेशन को देखकर एक बहुत ही डिफिकल्ट से ग्राफ को बहुत ही क्लियरली हम लोग ड्रॉ कर पा रहे हैं, और बहुत सारी इंफॉर्मेशन इससे हम लोग निकाल सकते हैं ये सारे कर्व को डाल के। ये हमें कॉन्फिडेंस भी देता है कैलकुलस के अंदर। अगर हम ये सीख जाते हैं तो this is बहुत बड़ी स्किल हम लोगों ने सीख ली है, ठीक है। तो आप अगर फिर से कोई हो तो मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ। x minus infinity पे y plus infinity था, फिर देखिए 0 से होते हुए डिक्रीजिंग था, फिर यहाँ पे टर्निंग पॉइंट आया, यहाँ पे लोकल मिनिमा था, वो पॉइंट्स वगैरह निकाल रखे थे हम लोगों ने। फिर ये कॉन्केविटी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे देखिए कैसे कॉन्केव अपवर्ड्स था, पहले लिखा भी है, अब देखिए 2 तक कॉन्केव अपवर्ड है, 2 के बाद कॉन्केव डाउनवर्ड है, फिर 4 के बाद से फिर से कॉन्केव अपवर्ड, because यहाँ पे दो इन्फ्लेक्शन पॉइंट आए थे 2 और 4, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन हम लोग जो देखने जा रहे हैं इस सेक्शन का वो है एक ट्रिग्नोमेट्री का प्रॉब्लम, और देखते हैं कि एक डिफिकल्ट सा ट्रिग्नोमेट्रिक प्रॉब्लम का ग्राफ कैसे हम लोग अब ड्रॉ करने जा रहे हैं। अब हम ये trigonometric function f x is equal to cos x upon 1 plus sin x को ड्रॉ करने जा रहे हैं, ठीक है। तो अब अगर इस फंक्शन को हम लोग देखें तो हम because cos x भी पीरियोडिक है और sin x भी पीरियोडिक है, तो ये पीरियोडिक फंक्शन है, इसको सब जगह तो नहीं ड्रॉ कर सकते, इसको हम लोग एक पीरियड में ही एनालिसिस करेंगे। तो अभी हम लोग इसको देखते हैं कि किस पीरियड में हमें इसकी एनालिसिस करनी चाहिए। तो अगर हम देखें कि इसका डोमेन किसी एक पीरियड में, तो sin x जहाँ भी -1 होगा वहाँ पे ये फंक्शन डिफाइंड नहीं होगा। ठीक है, तो sin x का ग्राफ ड्रॉ करके हम लोग इसकी एनालिसिस कर सकते हैं। तो अगर ये देखें, ये पॉइंट that is 3 pi by 2 और ये पॉइंट -पाई बाई 2। अब cos x का पीरियड भी 2 पाई है और sin x का भी पीरियड 2 पाई है, तो इस फंक्शन का पीरियड 2 पाई हो जाएगा। तो अगर हम ये पीरियड ले लें एनालिसिस के लिए, because यहाँ पे हमें वर्टिकल एसिम्प्टोट्स भी मिल रहे हैं 3 पाई बाई 2 और -पाई बाई 2, तो यहाँ पे एनालिसिस इजीली कर सकते हैं इस फंक्शन की। तो हम अपना ग्राफ कहाँ पर ड्रॉ करेंगे, किस इंटरवल में, -पाई बाई 2 से लेके 3 पाई बाई 2। आपको समझ में आया क्यों लिया, because यहाँ पे sin x -1 हो रहा है और ये नीचे अनडिफाइंड हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर दो वर्टिकल एसिम्प्टोट्स आएंगे और इसी ग्राफ को हम लोग 2 पाई के इंटरवल में रिपीट कर देंगे। ठीक है, तो ये हो गया हमारा ये। और डोमेन की बात आप समझ ही गए हैं कि जहाँ पर भी 4n - 1 pi by 2 ऐसा इंटरवल आएगा वहाँ वहाँ, यानी कि जहाँ भी sin x की वैल्यू -1 आएगी वहाँ वहाँ पर ये फंक्शन डिफाइंड नहीं है। ठीक है, और अगर हम लोग बात करें वर्टिकल एसिम्प्टोट्स की, तो वो हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया इस इंटरवल में -पाई बाई 2 3 पाई बाई 2, because वहाँ पे फंक्शन अनडिफाइंड है। ठीक, अब हमें ज़रूरत है f dash x की निकालने की, because we want to find out कि ये फंक्शन कहाँ पे इंक्रीजिंग है कहाँ पे डिक्रीजिंग है। लेकिन उसके पहले भी हम पता करते हैं कि इसके वर्टिकल इसका एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट कहाँ पर है। तो एक्स इंटरसेप्ट की बात करें तो cos x जहाँ पर जीरो होगा और डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, उस पॉइंट पे हमारा हॉरिजॉन्टल इंटरसेप्ट होगा या एक्स इंटरसेप्ट होगा। ठीक है, तो एक्स इंटरसेप्ट होगा cos x equal to 0 होगा पाई बाई 2 पे, बाकी इन पॉइंट्स पे भी जीरो है, लेकिन यहाँ पे फंक्शन डिफाइंड ही नहीं है, इसलिए x equal to pi by 2 is x intercept. ठीक है, तो x is equal to pi by 2 intercept है, और जहां पे x equal to 0 होगा वहां पर y का इंटरसेप्ट मिलता है। तो cos 0 is 1, sin 0 is 0, तो this is 1। तो यानी x equal to 0 रखने पे y is equal to 1 आ रहा है, that is y intercept.
ठीक है, अब हमें इसका डेरिवेटिव निकालना होगा। इसको डेरिवेटिव को निकालने के लिए हम लोग इसे ऊपर नीचे 1 माइनस साइन एक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं, जिससे कि नीचे सिंपल सा आ जाए 1 माइनस साइन एक्स से करेंगे तो this will become cos square x और cos x से cos x cancel हो जाएगा, तो it will become 1 minus sine x। तो इसका इजीली हम लोग डेरिवेटिव निकाल सकते हैं। तो डिनोमिनेटर में हो जाएगा cos square x, ऊपर cos x, नीचे यहाँ पर हो जाएगा माइनस cos x और फिर minus times 1 minus sine x और cos x का माइनस साइन x। ठीक है, समझ में आया क्या किया गया? cos square x हो गया, then we have written it cos x, फिर 1 का 0 हो गया और sin x का माइनस sin x का माइनस cos x, फिर माइनस लगा दिया because this is f x upon g x type का, तो 1 माइनस साइन x और माइनस साइन x का cos x, यानी कि पहला फंक्शन ऐसे ही लिख दिया 1 माइनस साइन x और दूसरा फंक्शन है जी x यानी cos x, that is minus sine. इसको सॉल्व कर लेते हैं। This is minus cos square x, this is plus plus हो जाएगा ये, तो साइन x और ये प्लस हो गया तो माइनस साइन स्क्वायर x, तो this is sine x minus 1 upon cos square x। तो यहाँ से एक माइनस कॉमन ले लें तो this is 1 minus sine x upon cos square x। तो साइन x की वैल्यू मैक्सिमम मैक्सिमम 1 जा सकती है, वहाँ ये 0 होगा, बाकी इसकी वैल्यू हमेशा ही लेस देन 1 होगी, तो ये वैल्यू पॉजिटिव आएगी 1 माइनस साइन x, और नीचे डिनोमिनेटर जो है वो हमेशा ही पॉजिटिव रहेगा। ठीक है, समझ में आ रहा है? Cos square x, because this is cos square x, it will be always positive और ये भी पॉजिटिव रहेगा। इसका मतलब f dash x, ये हमने क्या निकाला था f dash x, तो f dash x हमारा निगेटिव रहेगा, तो we can say f dash x is negative. तो f dash x अगर हमेशा निगेटिव है इसका मतलब it is decreasing function, तो ये हमेशा ही एक डिक्रीजिंग फंक्शन है हमारे लिए। ठीक है, तो ये हमें पता चल गया यहाँ से, और ये हमारा f dash x आया। F dash x जो हमने निकाला है that is minus 1 minus sine x upon cos square x। अब सेकेंड डेरिवेटिव निकाल लेते हैं ये जानने के लिए कि कहाँ पर फंक्शन कॉन्केव अपवर्ड्स है और कहाँ पे फंक्शन कॉन्केव डाउनवर्ड्स है। ठीक है, तो sine x इसको डबल डेरिवेटिव करते हैं हम लोग। इसको डबल डेरिवेटिव करने से पहले cos square x को we can write, थोड़ा सा इसको 1 माइनस साइन स्क्वायर x लिख दें, और इसके फैक्टर अगर कर दें तो 1 minus sine x into 1 plus sine x, तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो f dash x को we could have written like this also, minus 1 upon 1 plus sine x। तो यहाँ पर भी देखें, अगर हम ऐसे लिखते अगर अपने f dash x को, तो देखिए clearly this is coming out to be negative. जो इतना सारा भी हम बता रहे थे कि ये f dash x negative है। और देखिए कि sin x की वैल्यू -1 हो भी नहीं सकती है, इसलिए इसका f dash x का कोई क्रिटिकल पॉइंट आ नहीं रहा है एज सच कि जहाँ पे लोकल मैक्सिमा या मिनिमम मिले हमें। ठीक है, अब हम लोग डबल डेरिवेटिव निकाल लेते हैं इस फंक्शन का। तो this is like कि ये फंक्शन कुछ ऐसे है, 1 प्लस साइन x की पावर -1, तो -1 और -1 प्लस 1 हो जाएगा, और it can be written as 1 plus sine x का होल स्क्वायर और sin x का derivative that is cos x। तो अब f double dash x कहाँ पर पॉजिटिव कहाँ पर निगेटिव है ये देख सकते हैं। इस पूरे इंटरवल में cos का ग्राफ ड्रॉ करें अगर हम लोग, ठीक है, तो ये है -π/2 and this is pi, तो 0 pi by 2 pi and this is 3 pi by 2। ठीक है, तो cos x को अगर हम लोग देखें -π/2 से लेके π/2 के बीच में this is positive, यानी यहां पर कॉन्केव अपवर्ड है। ठीक है, और π/2 से लेके 3 पाई बाई 2 तक cos x हमारा निगेटिव है यहाँ पे, because देखिए यहाँ पर cos x ये तो पॉजिटिव है ही है डिनोमिनेटर, तो cos x की जो पॉइंट होंगे यानी कि जहां पर cos x हमारा पॉजिटिव होगा वहां कॉन्केव अपवर्ड होगा, और जहां पे cos x negative होगा वहां पे कॉन्केव डाउनवर्ड होगा। इसलिए मैं एक ग्राफ यहाँ पर बना रहा हूँ। ठीक है, तो अब हमें सारे इंफॉर्मेशन यहाँ पे मिल गया है। Now we can draw our graph. ठीक है, ये रब कर देता हूँ और fx को रखता हूँ। अब देखते हैं हम लोग, हमने इंटरवल चूज किया है -π/2 से 3 पाई बाई 2, यानी यहाँ पर कहीं पाई बाई 2 आएगा, फिर पाई आता है, फिर 3 पाई बाई 2 आएगा। ठीक, यहाँ वर्टिकल एसिम्प्टोट्स होंगे।
ठीक है, यहाँ पर भी वर्टिकल एसिम्प्टोट्स होंगे, काफ़ी दूर हो गए हैं, इसको भी इतना इंटरवल रखते हैं लोग जितना इधर साइड है, <clears throat> -π/2। ठीक, अब हम यहाँ पर देखते हैं कि इस साइड जो फंक्शन है वो पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा। तो नीचे जैसे बोला गया कि this is always positive, तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट है, तो यहाँ पे कॉस क्या होता है, पॉजिटिव, यानी कि plus infinity, because vertical asymptote है तो this is plus infinity. इसी तरीके से अब हम लोग <clears throat> अगर यहाँ देखें, यहाँ पर नहीं है हमारा 3 pi/2 ना, 3 pi/2 पे <clears throat> वो था, ठीक है, तो 3 pi/2 थोड़ा इधर बनाते हैं, यहाँ पर वर्टिकल एसिम्प्टोट्स था, ठीक है, तो 3 pi/2, तो अगर हम लोग 3 pi/2 से पहले देखें कॉस क्या है, निगेटिव है, और 1 प्लस साइन एक्स तो पॉजिटिव है, इसका मतलब निगेटिव इंफिनिटी होगा, ठीक है, और पाई बाई 2 पे ये 0 आया, ठीक है, और x 0 पे ये 1 वैल्यू लिया है। अब ये कैसे आया, ऐसे आया कि ऐसे आया, वो कॉन्केव अपवर्ड और कॉन्केव डाउनवर्ड पे डिसाइड होता है। तो 0 से लेके पाई बाई 2 तक के कॉन्केव अपवर्ड है, यानी कि ऐसे आ रहा है, ठीक है। अगर ये कॉन्केव डाउनवर्ड होता तो ऐसे बनाते हम लोग, ठीक है, कुछ ऐसे करके फिर 1 से होते हुए लाते, लेकिन this is concave upward तो इसलिए ऐसे, और उसके बाद कॉन्केव डाउनवर्ड है, और पाई बाई 2 जो था पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन था, तो ये इसका ग्राफ बन गया है। और यही ग्राफ अब रिपीट होगा यहाँ से लेके ऐसे, और इस साइड भी ऐसे करके ऐसे, ठीक है। तो आपने देखा कि किस तरीके से हम लोगों ने ग्राफ को ड्रॉ कर लिया है, ठीक है, क्लियर है। क्या क्या चीजें यहाँ पर इंपॉर्टेंट थी कि ये किसने यहाँ पे एक्स एक्सिस को कहाँ पे कट किया है, that is pi by 2 because cos वहीं पे जीरो हो रहा है। और इंपॉर्टेंट है वर्टिकल एसिम्प्टोट कि साइन एक्स कहाँ पर -1 है, तो sine x -pi by 2 पे -1 होता है, और sine x 3 pi by 2 पे -1 होता है, तो वहां पर ये वर्टिकल एसिम्प्टोट्स है। तो यानी कि या तो प्लस इन्फिनिटी को जा रहा है वहां पर, या तो फिर माइनस इन्फिनिटी को। वो कैसे पता कर रहे हैं कि प्लस इन्फिनिटी को जा रहा है कि minus infinity? Denominator is always positive. Cos x की साइन को देख के हम लोग पता कर रहे हैं कि प्लस है कि माइनस। तो फोर्थ क्वाड्रेंट है ये, तो यहाँ पर ये प्लस होता है, और ये अगर इसको देखें 3 पाई बाई 2, तो 3 पाई बाई 2 यानी कि ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए निगेटिव है कॉस, तो ये हमारा माइनस इन्फिनिटी जाएगा प्लस इन्फिनिटी। फिर बात यहाँ पे ये बनती है कि this is concave upward और कॉन्केव डाउनवर्ड। तो हम लोगों ने सेकेंड डेरिवेटिव निकाला था और उसके लिए ये ग्राफ बनाया था, because cos x upon 1 plus sin x का होल स्क्वायर आया था, f double dash x आया, और वहां पे cos x की साइन पे डिपेंड कर रहा था डबल डेरिवेटिव। तो cos x का ग्राफ देख लिया आप, इस इंटरवल में जहां जहां पॉजिटिव है वहां पे कॉन्केव अपवर्ड होगा, तो वो देख रहे हैं हम लोग माइनस पाई बाई 2 से प्लस पाई बाई 2 पे कॉन्केव अपवर्ड इसलिए बना, इन्फ्लेक्शन पॉइंट पाई बाई 2 है, वहां पे डबल डेरिवेटिव जीरो, because cos वहां पर जीरो हो जाता है, तो वहां पे चेंज कर देगा अपनी कॉन्केविटी को, तो पहले प्लस था बाद में माइनस हो गया। तो इस तरीके से देखिए कि cos x upon 1 plus sin x के ग्राफ को हमने ड्रॉ कर लिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप काफ़ी क्वेश्चंस जो है प्रैक्टिस करिए, अब आपको ये स्किल आ गई है। अब कैसा भी फंक्शन हो यही सारे पॉइंट्स होते हैं, बस only you need to do practice. Thank you very much.